अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं मिक्स सब्ज़ी। ये मिक्स सब्ज़ी को पहले वॉश करके कट कर लीजिए। बैंगन, गोभी, आलू, मटर, शिमला मिर्च और बीन्स, आपको जो भी पसंद है आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मैं कढ़ाई में ऑयल गरम कर ली हूँ और मैं उसको गोभी को फ्राई करूँगी। दो से तीन मिनट तक हम इसको फ्राई करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर।
बहुत ही ध्यान से आप इसको फ्राई करें, क्योंकि एक साइड अगर छोड़ देंगे तो जल जाएगा। चम्मच बराबर चलाते रहें। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सेम, और इसको भी मैं दो से तीन मिनट तक फ्राई करूँगी लो टू मीडियम फ्लेम पर। आप सेम की साइज़ अपने हिसाब से कट कर सकते हैं, तो मैं छोटी साइज़ की हूँ। इसको भी निकाल लेंगे। अब सेम को निकाल कर अब
बैंगन को भी मैं तीन से चार मिनट फ्राई करूँगी लो टू मीडियम फ्लेम पर। और इसके बाद मैं ऐसे ही बारी बारी सारी सब्जियों को फ्राई करूँगी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी, इसको निकाल कर मैं ऐड करूँगी आलू।
अब हम आलू को फ्राई करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर और दो से तीन मिनट तक इसको भी फ्राई करेंगे। आलू को निकाल लेंगे। आलू को निकालने के बाद आप थोड़ा सा ऑयल इसे कम कर दें, मैं नहीं की थी, मेरे बाद में निकालना पड़ा मुझे। तो इसमें मैं पचफोड़न डाल दूँगी। अब मैं इसमें दो लार्ज प्याज ऐड कर रही हूँ, स्लाइस प्याज, और इसको भी मैं मीडियम फ्लेम पर करूँगी, फ्राई करूँगी। तो ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे हम इसको, क्योंकि अभी इसके साथ हम और सब्ज़ी जो उसको हमें भूनना है। तो अगर प्याज ज़्यादा ब्राउन कर देंगे, फिर जब इसमें सब्ज़ी ऐड करेंगे तो वो प्याज जल जाएगी, फिर टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो अब मैं इसमें शिमला मिर्च ऐड करूँगी। अब दो मिनट दो मिनट शिमला मिर्च के साथ प्याज और ये भुनी जाएगी। दो मिनट के बाद
अब मैं इसमें एक पिंच हींग ऐड कर रही हूँ। आप स्टार्टिंग में भी ऐड कर सकते हैं। स्टार्टिंग में ऑयल में अगर हींग ऐड करते हैं ना, उसका बहुत ही स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आता है और मेरे यहाँ कोई पसंद नहीं करता, तो इसलिए मैं बीच में डाल दी हूँ। और इस आलू क्योंकि पूरा भी कुक नहीं हुआ है।
आलू के साथ भूनने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे मटर। ये फ्रेश मटर है, तो अगर आपके पास फ्रोज़न मटर है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। और थोड़ी देर इसको भूनेंगे अच्छे से। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी टमाटर। ये मैं दो टमाटर लेती, चॉप करके ऐड कर दें। इसको थोड़ा सा और भूनें और इसको मैं फिर कवर कर दूँगी तकरीबन फोर या फाइव मिनट के लिए, लो टू मीडियम फ्लेम करके।
पाँच मिनट के बाद मैं इसमें अब मसाले ऐड करूँगी जो मुझे ऐड करना है। तो
अब मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट, जो कि एक टीस्पून है। और फिर ये मसाले जो मैं पीस लूँगी, ग्रीन चिली अपने हिसाब से ले लें जितनी आपको चाहिए। और ये पाउडर मसाले हैं जो कि कुछ इस तरह हैं।
इसमें मैं थोड़ा सा ली हूँ chaat masala, pink salt, normal salt और थोड़ी सी मैं इसमें हल्दी ऐड कर रही हूँ।
डाल के मैं भूनी और वो ग्रीन चटनी मैं बनाई थी, वो चटनी इसमें ऐड कर रही हूँ और इसको थोड़ी देर भून लेती हूँ अच्छे से। साथ ही मैं इसको थोड़ी देर पाँच मिनट के लिए मैं इसको कवर कर देती हूँ। पाँच मिनट के बाद मैं इसको थोड़ा सा दो मिनट और भून लेती हूँ अच्छे से। ऑयल हो गया मेरा थोड़ा ज़्यादा, जो कि मैं अभी निकाल लूँगी, क्योंकि सब्ज़ी तकरीबन ये हो चुकी है, आलू गल चुका है मेरा, थोड़ा बहुत ही मुझे बनाना है। और जो मैं वेजिटेबल फ्राई तकरीबन कंप्लीट कुक हो चुकी है, उसको पाँच मिनट ही मैं सिर्फ डालूँगी और हो जाएगी सब्ज़ी मेरी। तो आप देख लीजिए ये वेजिटेबल्स जो मैं फ्राई की थी और गोभी की, ये सब तो तकरीबन कुक ही है। तो अब इसमें मैं डाल के दो मिनट के लिए, दो से तीन मिनट के लिए मैं इसमें एक दूसरे के साथ भूनूंगी इन लोग को। इसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा ऐड करूँगी पानी। इसमें मैं ऐड करने जा रही हूँ थोड़ा सा पानी और उसको दो से तीन मिनट तक मैं और बनाऊँगी ताकि ये सब्ज़ी और ये मसाले सब एक दूसरे के साथ एक जान हो जाए। तो इसमें मैं हाफ़ कप के करीब पानी ऐड कर दी हूँ, एक कप के करीब पानी ऐड कर दी हूँ। तो अभी ये थोड़ी देर एक दूसरे के साथ पकेंगे और जो मसाले हैं गोभी के अंदर भी अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएंगे। और नमक भी थोड़ा मैं टेस्ट कर लेती हूँ, नमक सही था, मुझे ज़रूरत नहीं थी नमक डालने की। अगर आपको ऐसा लगे कि नमक डालना है तो इस स्टेज पे आप नमक ऐड कर दीजिए। तो अब मैं इसको कवर करूँगी दो से तीन मिनट के लिए। तो मेरी मेरी सब्ज़ी तकरीबन हो चुकी है रेडी। बस इसको दो से तीन मिनट पकने देंगे। अब देखिए मेरी सब्ज़ी हो चुकी है, अच्छे से मैं चला लीजिए। देखने में कितनी यमी और टेस्टी लग रही है, खाने में बहुत ज़्यादा यमी थी, बहुत टेस्टी ये सब्ज़ी थी। मेरा ऑयल हो गया था बहुत ज़्यादा, मतलब सब्ज़ी में ऑयल काफ़ी ज़्यादा हो गया था, तो मैं थोड़ा सा ऑयल निकाल लेती हूँ। और इस ऑयल को आप फेंकें ना रात में, मतलब दूसरे नेक्स्ट टाइम कोई भी सब्ज़ी बनाए या कुछ बनाए तो आप इसको यूज़ कर लें। और ज़्यादा दिन इसे रख कर फिर उसको मत यूज़ करें। अगर ज़्यादा दिन से तेल पड़ा हुआ इस तरह का कुकिंग का बचा हुआ ऑयल या निकाला हुआ ऑयल, तो आप उसको रीयूज़ तब मत करें। मतलब अब मैं अभी निकाली हूँ तो मैं इसको शाम तक यूज़ करूँगी या रात में यूज़ कर लूँगी, या सुबह में रात को निकालूँ तो सुबह तक यूज़ कर लूँगी। लेकिन ये हफ्ते महीने भर का ऑयल इसे इस तरह ना यूज़ करें, ये बहुत ही अनहेल्दी हो जाता है। तो बस मैंने ऑयल निकाली, थोड़ा बहुत ऑयल रहने देते हैं थोड़ा, बस अब मैं इस स्टेज पे ऐड कर रही हूँ कोरिएंडर लीव्स।
अगर आपको मेरी सब्ज़ी अच्छी लगी इसकी रेसिपी तो प्लीज़ आप मेरी रेसिपी को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और फीडबैक ज़रूर दें। फिर इंशाल्लाह मिलेंगे किसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।